आज के इस वीडियो में computer सामान्य ज्ञान का छठवां भाग लेके आ रहे हैं, जो आपके किसी भी वनडे एग्जाम के लिए बेहद महत्वपूर्ण होगा। अगर आप चाहते हैं इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना या फिर इसका टेस्ट देना, तो आपको ये वाला ऐप डाउनलोड करना होगा, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को जरूर Subscribe करें, उसके बाद बेल आइकन दबाएं, उसमें ऑल सेलेक्ट करें, इसी तरह की बेहतरीन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। यहाँ पर हम 25 क्वेश्चन कवर करने वाले हैं। इसके और भी पार्ट ऑलरेडी अपलोड है, आप प्लेलिस्ट में या फिर उस ऐप पर जाकर देख सकते हैं। क्वेश्चन है कि किसी प्रोग्राम का चित्र के रूप में प्रदर्शन क्या कहलाता है। मतलब कि जब हम computer में प्रोग्रामिंग करते हैं तो वहाँ चित्र के रूप में कुछ प्रदर्शन किए जाते हैं, मतलब कि उनको चित्र के रूप में बनाया जाता है। उनको क्या कहते हैं? क्या उनको हम मिक्स चार्ट कहते हैं, चार्ट कहते हैं, फ्लो चार्ट कहते हैं या फिर हल चार्ट कहते हैं? दो सेकंड होगा आपको किसी भी क्वेश्चन का उत्तर बताने के लिए। तो देखिए, computer प्रोग्रामिंग में अगर कहीं पर भी आपको प्रोग्राम बनाते समय चित्र दिखे तो उसे हम फ्लो चार्ट कहते हैं। अगला है कि सारे computer में लागू होती है कौन सी भाषा। जैसे computer में कई तरह की भाषा होती है, जावा, बेसिक, मशीन, कोबोल, लेकिन ऐसा कौन सा भाषा है जो कि सारे computer में होती है? क्या कोबोल है, फोर्ट्रान है, मशीन है या फिर बेसिक है? तो ये है मशीन भाषा। मशीन भाषा मतलब कि जीरो और एक, जीरो मतलब बंद, एक मतलब कि चालू। तो computer इसी को समझता है जिसको हम बाइनरी नंबर भी कहते हैं। तो चाहे computer में कोई भी भाषा हो सेकेंडरी के रूप में, लेकिन प्राइमरी में आपको मशीन भाषा ही मिलती है। अगला है किस computer भाषा का प्रयोग वाणिज्यिक कार्यों में किया जाता है। मतलब कि व्यावसायिक कार्यों की बात की गई है कि इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है व्यावसायिक कार्यों में। आपके ऑप्शन है बेसिक, कोबोल, पास्कल और फोर्ट्रान। तो अपना उत्तर तुरंत कमेंट करके बताएं, जितना जल्दी आप बता सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप हम हमने आपको अभी मशीन लैंग्वेज के बारे में बताया जो कि जीरो और एक होता है, तो ये तो आ, सब में होता है शुरू शुरू में। लेकिन अब हम देखते हैं कि computer का प्रयोग करना कहाँ पे है। तो अगर इसको व्यावसायिक के यूज के लिए हम ले रहे हैं तो देखिए इसका सही उत्तर होगा कोबोल। कोबोल। अगला है कि computer भाषा कोबोल किसके लिए उपयोगी होती है। वही क्वेश्चन जो कि अभी पीछे पूछा गया था कि इनमें से कौन है जो कि वाणिज्यिक कार्यों के लिए प्रयोग में लाया जाता है, वाणिज्यिक कहिए यानी कि व्यावसायिक कहिए, तो उसी तरह कोबोल का ही प्रयोग हम करते हैं व्यावसायिक कार्यों में। अगला है कि इंटरनेट पर प्रयुक्त computer लैंग्वेज कौन सी है। यहाँ पे थोड़ी मिसटाइपिंग है, तो इंटरनेट पे जो computer की भाषा उपलब्ध है ये कौन सी है ये आपको बताना है। क्या वो जावा होती है, पास्कल, कोबोल या फिर बेसिक? तो ये होती है जावा। अगला है कि computer डाटा स्टोर और गणनाएं करने के लिए नंबर सिस्टम का प्रयोग करता है, वो कौन सा होता है ये आपको बताना है।
जो लैंग्वेज का यूज करता है computer वो कौन सा होता है, ये आपको बताना है। तो इसके लिए आपका सही उत्तर होगा बाइनरी, मतलब कि जीरो और एक। अगला क्वेश्चन है कि किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को ट्रांसलेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। मतलब कि ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसको ट्रांसलेट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, बाकी और किसी लैंग्वेज में तो आपको ट्रांसलेटर की ज़रूरत पड़ जाएगी। तो ये है मशीन लैंग्वेज। मशीन लैंग्वेज को ट्रांसलेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगला है कि बिट किसका लघु रूप है, मतलब कि छोटा रूप है बिट किसका। क्या ये मेगाबाइट का है, बाइनरी लैंग्वेज का है, बाइनरी डिजिट का है या फिर बाइनरी नंबर का है। तो देखिए बिट से बनता है बाइट, बाइट से किलोबाइट, किलोबाइट से मेगाबाइट, मेगाबाइट से गीगाबाइट, गीगाबाइट से टीबी, तो इस तरह बढ़ते जाता है। ये होगा बाइनरी डिजिट का। अगला है कि अंग्रेजी भाषा के समान उच्च स्तरीय computer भाषा कौन सी है, मतलब इनमें से कौन है जो कि अंग्रेजी भाषा के समान है, ये आपको बता देना है। तुरंत बताएं, सी प्लस प्लस, कोबोल, पास्कल और फोर्ट्रान, ये आपके विकल्प हैं। देखिए इसके लिए आपका जो सही उत्तर होगा, यहाँ पूछा गया है अंग्रेजी भाषा, तो ये होगा कोबोल। अगला है कि गलती एक एल्गोरिदम है जिससे गलत परिणाम निकलते हैं, इसको क्या कहते हैं। गलती होती है उसको क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है logical error, compiler error, machine error और ये सभी। तो इसको कहते हैं लॉजिकल एरर। अगला है कि बाइनरी नंबर प्रणाली में कितने अंक होते हैं, हमने अभी आपको बताया जीरो और एक, कितने हैं, एक और दो। अगला है कि मशीन लैंग्वेज का प्रयोग, क्या मशीन लैंग्वेज क्या प्रयोग करती है, जो मशीन लैंग्वेज है ये क्या प्रयोग करती है, ये आपको बताना है। क्या इसमें इंग्लिश लैंग्वेज कोड होता है, न्यूमेरिक कोड होता है, जावा लैंग्वेज कोड होता है, तो यहाँ पे होता है न्यूमेरिक कोड। अगला है कि computer पर इंफॉर्मेशन किस रूप में स्टोर किया जाता है। जो computer पे इंफॉर्मेशन स्टोर किए जाते हैं वो किस रूप में होते हैं, क्या ये डिजिटल होता है, एनालॉग होता है, मॉडेम होता है या फिर वाट्स होता है। तो ये होता है डिजिटल। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी वैज्ञानिक कौन सी वैज्ञानिक computer भाषा है। तो इसके लिए आपका सही उत्तर है फोर्ट्रान। फोर्ट्रान एक वैज्ञानिक computer भाषा है। अगला है कि कितना बाइट मिल करके एक किलो बाइट बनता है, मतलब कि एक केबी में कितने बाइट होते हैं ये आपको बता देना है। बेहद सिंपल क्वेश्चन है, बेहद सिंपल। ये होते हैं 1024। देखिए 1024 बाइट से मिल करके एक किलो बाइट बनता है, 1024 किलो बाइट से मिल करके एक मेगाबाइट बनता है, 1024 मेगाबाइट से मिल करके एक गीगाबाइट बनता है और 1024 गीगाबाइट से मिलकर के एक टेराबाइट मिलता है। चलिए क्वेश्चन कमेंट करके बताइए, एक टेराबाइट में कितने बाइट होगा? एक टेराबाइट में कितने बाइट होगा? ये क्वेश्चन आप कमेंट करके बताएंगे। कौन सा एक प्रोग्राम है जिससे computer का उपयोग करना आसान हो जाता है? इनमें से कौन सा ऐसा प्रोग्राम है जिससे computer को यूज करना आसान हो जाता है? तो इसे हम कहते हैं यूटिलिटी। अगला है computer मेमोरी की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? जो computer में कई तरह की मेमोरी होती है, तो इसकी सबसे छोटी इकाई आपको बताना है क्या होती है सबसे छोटी इकाई। तुरंत अपना computer उत्तर कमेंट करके बताएं कि क्या होगा सबसे छोटा। ये होता है बिट। बिट से बनता है बाइट, बाइट से किलोबाइट, किलोबाइट से मेगाबाइट, मेगाबाइट से गीगाबाइट, गीगाबाइट से टेराबाइट। अगला है कि निम्नलिखित में से स्टोरेज का सबसे बड़ा यूनिट कौन है? इनमें से अभी हमने बताया ये 1024 बाइट हो जाएगा, ये तो सबसे बड़ा है, ये जो किलोबाइट है इनसे मिलकर के बनेगा, और ये गीगाबाइट यानी कि सबसे बड़ा है टेराबाइट। अगला है कि लॉजिक गेट क्या है? लॉजिक गेट क्या है ये आपको बताना है। क्या एक सीडी है, सॉफ्टवेयर है, सर्किट है या फिर computer गेम है? तो यह एक सर्किट है। अगला है कि यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग सिस्टम विशेष रूप से किस हेतु प्रयोग में लाया जाता है? जो यूनिक्स एक प्रोग्राम है, जैसे आप विंडोज देखते हैं उसी तरह यूनिक्स भी होता है, तो यूनिक्स का प्रयोग अधिकतर किस कामों के लिए किया जाता है ये आपको बताना है। ये होता है वेब सर्वर के लिए। अगला है कि अक्षरों और चिन्हों को बाइटों में स्टोर करने की विधि क्या कहलाती है? जैसे अक्षर और चिन्ह है उनको बाइटों में स्टोर किया जा रहा है, तो इनको क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तुरंत अपना उत्तर दो से तीन सेकंड में कमेंट करके बता दिया करें। तो देखिए इसको कहा जाता है कोडिंग सिस्टम, कोडिंग सिस्टम। अगला है कि कौन सा एक प्रोग्राम है जो कि computer के उपयोग को आसान बना देता है? तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये होगा यूटिलिटी। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा मशीन इंडिपेंडेंट प्रोग्राम है? इनमें से कौन है जो कि इंडिपेंडेंट प्रोग्राम है, जो आ, किसी पर डिपेंडेंट नहीं होता है, ये आपको बताना है। तो देखिए इंडिपेंडेंट की हम बात करें तो इनमें से आप देखेंगे ये है हाई लेवल लैंग्वेज। अगला है कि एक बाइट में कितने विकल्प होते हैं? एक बाइट में कितने विकल्प होते हैं? देखिए अगर ये पूछ ले कि एक बाइट में कितने बिट होते हैं तब तो बताया जा सकता है, और वही यहाँ पर भी पूछा गया है थोड़े अलग किस्म से, तो ये होते हैं आठ। अगला है कि computer में किसी शब्द की लंबाई किस में मापते हैं? कोई भी शब्द उसकी लंबाई मापनी है तो किस में मापेंगे? क्या बाइट में, बिट में, फाइल में, किसमें?
तो देखिए इसे मापते हैं बिट में, क्योंकि ये सबसे छोटी इकाई है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करने के साथ इस ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें, जहां जाकर आप इसका पीडीएफ पा सकते हैं और इसका टेस्ट भी दे पाएंगे। आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you. इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, उसके बाद बेल आइकन दबाएं, उसमें ऑल सेलेक्ट करें, इसी तरह की बेहतरीन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।